पिछले काफ़ी लेक्चर्स में हमने पावर सिस्टम के हमने लोड को बहुत अच्छे से एनालाइज करा, हमने देखा कि क्या-क्या लोड होता है, कितने तरीके का लोड अप्लाई कर सकते हैं और लोड के फैक्टर्स के बारे में बातचीत करी कि भाई लोड के फैक्टर जैसे कि for example diversity factor, load factor and average factor, average load, ये सब चीज़ें हमने यार बहुत सारी चीज़ें Power Plant के लेक्चर्स में सीखी थी। एक बात जो हमने कंफर्म करी कि भैया लोड प्रोफाइल जो होती है ये एक वेरिएबल होती है नेचर में, कुछ इस तरीके का वेरिएबल नेचर होता है लोड का, ठीक है। नाउ यहाँ पे एक चीज़ बड़ी इंपॉर्टेंट है, इस वेरिएबल नेचर में भी अगर हम लोड को तोड़ना चाहें तो लोड को दो कैटेगरी में तोड़ सकते हैं। एक तो ये वाला पोर्शन है जो लगभग लगभग कांस्टेंट है पूरे समय, और दूसरा पोर्शन ये है जो सर्टेन टाइम के लिए आता है, यानी कि ट्रांजिएंट है पीरियड में, या कह सकते हो कि थोड़ी देर के लिए एग्जिस्ट करता है, एक स्पाइक की तरह है। तो यहाँ पे हम एक वेरिएबल नेचर में लोड के भी कुछ चीज़ें हम बांट सकते हैं लोड को। तो ये जो नीचे वाला लोड है जो लगभग कांस्टेंट रहेगा थ्रू आउट द डे या थ्रू आउट द मंथ या थ्रू आउट द ईयर, इसको हम कह देते हैं Base Load, ठीक है। वहीं पे ये जो पीक और स्पाइक्स आते हैं इसको हम नाम दे देते हैं Peak Load का, ठीक है। तो यहाँ से लोड की कैटेगरी शुरू होती है और यहाँ पे आज हम लोग बात करेंगे, इसी के बारे में चर्चा करेंगे कि क्या होता है बेस और Peak Load के बारे में। चलिए शुरू करते हैं। तो अगर हम अगर हम समझने की कोशिश करें पीक और Base Load क्या होते हैं, तो बेसिकली लोड को हम दो कैटेगरी में बांट सकते हैं, base load and peak load. Base load मतलब वो लोड जो कि कांस्टेंट रहते हैं लगभग समय में, यानी कि जिनका सिस्टम जो है, यानी कि जिनकी जो लोडिंग है वो थ्रू आउट द आवर्स जो होती है वो कांस्टेंट रहती है। और वहीं पे जो दूसरे वाले लोड होते हैं, यानी कि फॉर एग्जांपल Peak Load, जिनकी लोडिंग जो होती है वो वेरी होती है, स्पाइक्स होते हैं जिनकी लोडिंग में। तो इस तरीके के दो लोड हो गए यहाँ पे। ना अगर हम लोग Base Load को और एक स्पेसिफिकली बताएं तो ये अनवेरिएबल होते हैं नेचर में, यानी कि इसको मैंने अनवेरिएबल लिखा है, इसको कांस्टेंट भी लिख सकते थे। तो कांस्टेंट होते हैं नेचर में, यानी कि समय के साथ वो 24 घंटे एक सा लोड आपके सामने रहेगा। दूसरी चीज़, अगर ऑलमोस्ट होल डे, यानी कि पूरे के पूरे दिन ये एग्जिस्ट करेगा। Base Load मतलब जो पूरे 24 घंटे तुम्हारे पावर स्टेशन को उठाना पड़ेगा अपने कंधों के ऊपर, सही। वहीं पे अगर हम बात करते हैं Peak Load की, तो Peak Load वो लोड होते हैं जो कि केवल शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए एग्जिस्ट करते हैं, यानी कि फॉर एग्जांपल हो सकता है आधे घंटे के लिए हो जाए, हो सकता है एक घंटे के लिए हो जाए, तो सर्टेन टाइम पीरियड, तो शॉर्ट ड्यूरेशन इनका एग्जिस्ट एग्जिस्टेंस जो टाइम पीरियड होता है बहुत छोटा होता है। साथ ही साथ वेरिएबल होते हैं नेचर में, ठीक है। तो यानी कि लोड जो कि वेरिएबल था उसको भी मैंने दो कैटेगरी में बांट दिया, एक जो थोड़ा कांस्टेंट है और एक जो ज़्यादा ही वेरिएबल है, समझ में आ रही है। तो यानी कि एक जो वेरिएबल लोड नेचर का था, यहाँ से इंजीनियर ने क्या करा, उसे दो कैटेगरी के अंदर बांट दिया। यानी कि हम लोग एक कह सकते हो कि रैंडमनेस में भी कुछ चीज़ें कांस्टेंट ढूंढने की कोशिश कर रहे हैं, ये हमारी पूरी कोशिश है इसमें। नाउ अगर हम Base Load की बात करते हैं तो Base Load की खास बात ये होती है कि जो भी स्टेशन तुम जो Base Load मतलब जो स्टेशन है, पावर स्टेशन जो उस लोड को उठा रहा है, उसको 24 घंटे इस लोड को सप्लाई देना पड़ेगा बिना किसी रुकावट के, बिना किसी आ, कह सकते हैं ना वो खेद के लिए माफ़ी मांगते हैं, तो बिना किसी खेद के, बिना किसी डिस्टर्बेंसेस के हमें इस लोड को 100% सप्लाई देनी पड़ेगी 24 के 24 घंटे। वहीं पे Peak Load के लिए आपको जो स्टेशन है वो टेम्परेरी ज़रूरत है, यानी कि वहाँ पे स्टेशंस को लगातार Peak Load सप्लाई करने की ज़रूरत नहीं है, टेम्परेरीली यानी कि थोड़ी देर के लिए आपको इसकी ज़रूरत पड़ेगी यहाँ पे इस, इस लोड को सप्लाई करने की। नाउ अगर बेस्ट मेथड की बात करें कि पावर स्टेशंस ने, इंजीनियर्स ने बेस्ट मेथड जो निकाला दोनों लोड को सप्लाई करने का, Base Load और Peak Load को, उसको हमने नाम दिया इंटरकनेक्टेड टू डिफरेंट स्टेशन। यानी कि बेस्ट मेथड क्या है, अगर हम दोनों को, दोनों लोडों को पूरा करना चाहते हैं तो वो है दो डिफरेंट स्टेशंस को इंटरकनेक्ट कर दो। समझ में आ रही बात है? I hope यहाँ तक बिल्कुल क्लियर हो रहा होगा। तो जरा इसको समझते हैं कि ये कैसे काम करता है। तो फॉर एग्जांपल मेरे पास एक है हाइड्रो Power Plant, वहीं पे एक है थर्मल Power Plant, ये दो डिफरेंट स्टेशंस हैं ना। अगर मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे अगर हाइड्रो की बात करूँ तो वो अगर मान के चलते हैं लेस एफिशिएंट है, और जो थर्मल Power Plant है ये हाईली एफिशिएंट है। ये दो मेरे पास Power Plant है। तो मैं क्या करूँगा, जो हाइड्रो Power Plant है इसका और जो थर्मल Power Plant है, थर्मल Power Plant का इस्तेमाल करूंगा Base Load को सप्लाई करने के लिए, और वहीं पे हाइड्रो Power Plant का इस्तेमाल करूंगा Peak Load को सप्लाई करने के लिए। देखो इस बात को बड़े ध्यान से समझो, हमने यहाँ पे दो स्टेशन कनेक्ट करने हैं। हमें क्या करना है, देखो हमने क्या करा, अगर हम पुराने केसेस के अंदर सिंगल पावर स्टेशन से ही पूरा का पूरा लोड उठा रहे थे, तो ऐसे केस में हमने देखा कि यार अगर पूरा लोड सिंगल स्टेशन से उठाओगे तो काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन सामने आ रहे थे। तो बेस्ट मेथड क्या निकाला गया कि दो डिफरेंट स्टेशन को कनेक्ट कर लो ना। अब मेरे पास दो ऑप्शन है कि मैं दो मेरे पास स्टेशन हैं, एक है मेरे पास हाइड्रो और एक है थर्मल। तो एक है हाइड्रो जो कि लेस एफिशिएंट है और एक है थर्मल जो कि हाईली एफिशिएंट है। तो अब मैं कौन सा Power Plant कहाँ यूज़ करूंगा? तो देखो भाई, हम Base Load पे कौन सा यूज़ करेंगे, हाई एफिशिएंट का Power Plant यूज़ करेंगे, हाई एफिशिएंसी वाला। क्यों? क्योंकि भाई ऑब्वियसली चीज़ है, अगर कोई प्लांट हाईली एफिशिएंट है तो वो काफ़ी कम पैसे में काफ़ी कह सकते हो कम एनर्जी वेस्ट करके पावर बना देगा, और हमें इसे चलाना भी 24 घंटे। तो ऑब्वियसली चीज़ है, जो चीज़ एफिशिएंट होती है उसी को 24 घंटे चलाया जाता है। वहीं पे जो चीज़ लेस एफिशिएंट होती है उसे हम लोग केवल Peak Load को सप्लाई करने के लिए यूज़ करेंगे। तो that's why मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है कि लेस एफिशिएंट जो होंगे उनका इस्तेमाल करेंगे हम लोग Peak Load के लिए, और जो हाईली एफिशिएंट होंगे उनका इस्तेमाल करेंगे Base Load की। समझ में आ गया? तो इंजीनियर्स ने क्या करा, सबसे पहले अगर स्टेप बाय स्टेप बात करूं मैं, बहुत ध्यान से समझना, हमने क्या करा, हमने सबसे पहले लोड को दो कैटेगरी में बांटा। लोड को दो कैटेगरी में, एक था Base Load और एक था हमारे पास Peak Load. नाउ अब हमने क्या करा, Base Load जिसको हमें twenty four cross seven supply देनी है, तो इसके लिए हमने क्या करा, मोस्ट एफिशिएंट प्लांट को चुन लिया। वहीं पे जो Peak Load है जिसे एक से दो घंटे सप्लाई देनी है दिन भर में, तो इसके लिए हमने लेस एफिशिएंट प्लांट को चुन लिया। तो अब हमने क्या करा, दो डिफरेंट स्टेशंस को कनेक्ट कर दिया, जिससे कि हम लोग बेस और Peak Load की डिमांड पूरी करेंगे। ना इसका फायदा क्या हुआ, जरा इसको समझ लेते हैं। नाउ अब ये कैसे इंप्रूव करता है इकोनॉमिक्स को, आखिर क्यों हम लोग दो स्टेशन से सप्लाई ले रहे हैं, सिंगल स्टेशन से अगर हम लोग बेस और Peak Load की सप्लाई करें तो क्या दिक्कत आएगी, इसको जरा समझते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट स्लाइड है। तो अगर मान के चलते हैं एक है हमारा सिंगल स्टेशन सिस्टम, ठीक है, सिंगल प्लांट है यहाँ पे, तो पूरा का पूरा ये जो लोड है ना वेरिएबल इन नेचर, यानी कि base load and peak load दोनों का दोनों पूरा लोड सिंगल Power Plant उठा रहा है। वहीं पे कंपैरिजन के लिए मैं यहाँ पे एक दूसरा स्टेशन ले रहा हूँ जिसके अंदर Base Load जो है उसको हम लोग थर्मल से उठा रहे हैं और Peak Load को हाइड्रो से उठा रहे हैं, यानी कि टू डिफरेंट स्टेशन। समझ में आ रही बात है, टू डिफरेंट प्लांट, क्लियर हो गया। तो अब जरा हम इन दोनों की कंपैरेटिव स्टडी करते हैं, ठीक है, कि देखते हैं कि कौन ज़्यादा इकोनॉमिक पड़ेगा, ठीक।
चलो तो देखते हैं, अगर सिंगल प्लांट की बात करें तो अगर सिंगल प्लांट से मुझे पूरा लोड उठवाना है तो मुझे प्लांट कैपेसिटी कुछ यहाँ पे रखनी पड़ेगी अबव द मैक्सिमम डिमांड, ठीक है, समझ में आ रही बात ये। तो अगर हम लोग प्लांट कैपेसिटी को इतना ऊपर रखेंगे, समझ रहे हैं, क्योंकि भाई Peak load के यानी कि पीक डिमांड के ऊपर रखी जाती है, तो ऐसे केस में इतना ज़्यादा अंडर यूटिलाइजेशन हमें देखने को मिलेगा, ठीक है, बात समझ में आ रही है। यानी कि जनरली अगर फॉर एग्जांपल इस कर्व का अगर हम मान लेते हैं this one is your average, this is your average load, अगर एवरेज लोड हमारा यहाँ कहीं है तो आप देख सकते हो कि 24 घंटे में जो तुम्हारा प्लांट चल रहा है वो ऑन एन एवरेज इतना पावर जनरेट कर रहा है, और जनरेट कर कितनी सकता है, इतनी। तो अब क्या है, इतनी ज़्यादा अंडर यूटिलाइजेशन में वर्क कर रहा है, अंडर यूटिलाइजेशन में, समझ में आ रहा है। ये कॉन्सेप्ट मैंने आपको पीछे भी समझाया था। तो this is what you call under utilization. अब क्योंकि इतना ज़्यादा अंडर यूटिलाइजेशन है तो भाई जो कॉस्ट पर यूनिट जनरेशन है, कॉस्ट पर यूनिट जनरेशन वो काफ़ी ज़्यादा हाई होगी। यानी कि सिंगल प्लांट से अगर तुम वेरिएबल पूरा का पूरा peak, peak load and base load, अगर इन दोनों को तुम सिंगल Power Plant से उठाओगे तो ऐसे केस में काफ़ी ज़्यादा पैसे लगेंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मान सकते हैं हमें लगभग दस रुपये एग्जांपल के तौर पे ले लेना है, बुरा मत मानना, दस रुपये पर यूनिट के हिसाब से हम लोग जनरेट कर रहे हैं, ठीक है। नाउ अब अगर हम बात करते हैं सेकंड केस की, सेकंड केस में अगर हम बात करें यहाँ पे तो हमने क्या करना है सेकंड केस में, यहाँ पे हमें प्लांट की कैपेसिटी हमें बस इतनी ही रखनी पड़ेगी, समझ में आ रही बात ये। यानी कि ये जो तुम थर्मल Power Plant ले रहे हो, Base Load क्या ले रहे हो, Base Load तुम ले रहे हो थर्मल Power Plant का। तो अब हमें क्या करना रखना पड़ेगा, क्योंकि हमें इस इस पर्टिकुलर Power Plant से केवल Base Load को ही सप्लाई करना है, तो प्लांट की जो कैपेसिटी होगी जो 24 घंटे चलेगा वही प्लांट की कैपेसिटी होगी, तो वो हमें क्या, हम क्लोज टू रखेंगे एवरेज। तो for example this one is your average load, जैसे हमने यहाँ बनाया था। अब देखो यहाँ से यहाँ इनके बीच में काफ़ी कम गैप है, दिख रहा है यहाँ पे, तो एवरेज और प्लांट की कैपेसिटी के बीच में काफ़ी कम है, तो ऐसे केस में क्या होगा, यूटिलाइजेशन काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होगा। यूटिलाइजेशन क्या होगा, काफ़ी इफेक्टिव यूटिलाइजेशन, समझ में आ रहा है, हम लोग प्लांट की कैपेसिटी का अच्छे से इस्तेमाल कर पाएंगे। क्लियर? क्यों? क्योंकि जो Peak load है, ये जो Peak load है इसको तो हम लोग इससे ले रहे हैं ना, हाइड्रो से, तो इसके लिए हमें इस प्लांट की कैपेसिटी को क्यों कॉम्प्रोमाइज करें। क्लियर? आई होप समझ में आ रहा होगा। आपको याद होगा जस्ट प्रीवियस लेक्चर के अंदर मैंने तुम्हें बताया था जहां पे हम लोग मल्टीपल यूनिट का इस्तेमाल कर रहे थे, वहां पे भी ये सेम कॉन्सेप्ट था। वहां पे आपको याद होगा कि हम लोग हर यूनिट को इस तरीके से डिजाइन करते थे कि पचहत्तर परसेंट ऑफ रेटेड कैपेसिटी में आ सके। तो यहाँ पे ये वो प्लांट है, मैंने आपको बताया था, आगे चल के डिस्कस करने वाला था बेस प्लांट। तो बेस प्लांट जो होता है उसको जो एवरेज लोड होता है जस्ट उसके पचहत्तर परसेंट की रेंज में एवरेज लोड को रखा जाता है। तो ये प्लांट की कैपेसिटी यहाँ पे आ गई ना। प्लांट की कैपेसिटी यहाँ से यहाँ शिफ्ट क्यों हुई, आई होप समझ में आ गया हो क्यों, क्योंकि जो Peak load है ना, जिसकी वजह से यहाँ पे प्लांट कैपेसिटी मुझे इतनी हाई लेनी पड़ी थी, वो पूरा का पूरा Peak load हम ट्रांसफर कर देंगे, डेलीगेट कर देंगे, डेलीगेट कर देंगे। जो भी हमारे ऊपर प्रेशर आएगा एक्स्ट्रा उसको हम डेलीगेट कर देंगे और उसको हम हाइड्रो से ले लेंगे। So that is the whole concept ना। अब क्योंकि तुमने ऐसा कर लिया है तो कॉस्ट पर यूनिट जनरेशन कम हो जाएगा। तो मान के चलते यहाँ पे जो कॉस्ट पर यूनिट आ रहा था दस रुपए के आस, आसपास आ रहा था पर यूनिट, वो यहाँ पे तीन रुपए पर यूनिट रह जाएगा। क्योंकि अब ऐसे केस में एक तो तुम्हें प्लांट की कैपेसिटी कम, भाई प्लांट अगर छोटी कैपेसिटी का लगाओगे तो सस्ती बिजली प्रोड्यूस होगी, ठीक है। ये सारी चीजें मैंने बता रखी हैं।
अगर आप नहीं देख के आए तो पुरानी पूरी लेक्चर सीरीज देख के आइए आप Power Plant की, खासकर जो मैंने अभी जल्दी में सीरीज चल रही है जो, इसको पूरा रिवाइज करके आओ, मज़ा आ जाएगा, सब कुछ एकदम क्रिस्टल क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो प्लांट कैपेसिटी ऑब्वियसली बात है, प्लांट कैपेसिटी क्योंकि कम हो गई, क्योंकि हमें केवल Base Load को टैकल करना था एक समय में, तो ऐसे केस में छोटे प्लांट की कैपेसिटी, छोटा प्लांट लगाओगे, छोटा प्लांट लगाओगे, सस्ते में बिजली बनेगी, मस्ती से हम लोग एंजॉय करेंगे, प्रॉफिट जो आएगा। और Peak Load जो अगर कोई ज़रूरत आ गई कुछ एक्स्ट्रा, खुदा ना खास्ता किसी ने एक्स्ट्रा डिमांड मांग ली, दिवाली होली आ गई, तो ऐसे केस में हाइड्रो अपना जिंदाबाद है। समझ में आ रही बात ये? तो इस तरीके से हम लोग क्या करते हैं, सिस्टम को इकोनॉमिक बनाते हैं। नाउ फीचर्स क्या होने चाहिए? देखो मैंने अभी आपको पीछे बताया कि हमने अभी तक लोड को दो कैटेगरी में बांट दिया, Base Load और Peak Load. और हमने कहा कि जो एफिशिएंट होगा प्लांट उसका इस्तेमाल करेंगे बेस में, और जो इनएफिशिएंट होगा उसका इस्तेमाल करेंगे या लेस एफिशिएंट होगा Peak Load के ऊपर, Peak Load को चलाने में। तो और भी क्या कुछ ऐसे फीचर हैं क्या कि किस बेसिस पर हम डिसाइड करेंगे कि भाई कौन सा प्लांट हमें Base Load के लिए सेलेक्ट करना है, और कौन कौन से ऐसे प्लांट हैं जो Base Load के लिए एक्चुअली हम लोग यूज़ कर सकते हैं। चलो इसको हम यहाँ सीखते हैं। तो सबसे पहला बात, हाई कैपेसिटी होनी चाहिए, यानी कि जो भी तुम प्लांट ले रहे हो Base Load को चलाने के लिए उसकी कैपेसिटी अच्छी खासी होनी चाहिए। और ऑब्वियसली बात है यार, Base Load कोई छोटा मोटा लोड नहीं होता, चौबीस घंटे तुम्हें अच्छा खासा लोड जो देना पड़ता है, जो जनरेट करना पड़ता है, this is what we called base load. तो उस पर्टिकुलर प्लांट की कैपेसिटी अच्छी होनी चाहिए। दूसरी बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ कि वो इस तरीके से, क्योंकि डिमांड जो है उसकी बेस की वो काफ़ी ज़्यादा होती है, तो वो पूरा पूरा उस बेस डिमांड को फुलफिल कर पाए। नेक्स्ट पॉइंट, ऑपरेटिंग कॉस्ट कम होनी चाहिए। ऑब्वियस ही चीज़ है यार, तुम्हें चौबीस घंटे चलाना है और बड़ा मेजर पोर्शन लोड का तुम्हें देना है, तो ये ज़रूरी है कि जो ऑपरेटिंग कॉस्ट है, जो बनाने में खर्चा आएगा वो कम से कम आना चाहिए, ठीक है। तभी तो इसीलिए मैंने आपको बताया था ना, मोर एफिशिएंट को हम लोग यूज़ करेंगे Base Load पर, उसके पीछे रीज़न यही था भाई। ऑब्वियस ही चीज़ है यार, एक बार सोच के देखो, बहुत सिंपल सा है, ठीक है। अब तुम जानते हो कि दस, फॉर एग्जाम्पल दस पेटीज ले लें, समोसे ले लेते हैं, समोसे अच्छे लगते हैं, दस समोसे की हर समय डिमांड है हमारे पास, ठीक है। तो एक मशीन है जो बहुत सस्ते समोसे बनाती है, ठीक है, और एक मशीन है जो थोड़ी सी पुरानी है, महँगे समोसे बनाती है। तो हम जो पुरानी वाली है, एक जो ओल्ड है और एक है न्यू, तो न्यू वाली हमारी बहुत एफिशिएंट है, तो उससे हर समय हम जानते हैं हमारे दुकान पे दस समोसे वाले खड़े रहते हैं, तो उससे हम बनाएँगे अपने दस समोसे, हर समय बनवाते रहेंगे, ठीक है। वहीं पर ये जो ओल्ड वाली मशीन है, यानी कि जो लेस एफिशिएंट है, इसका काम क्या करेंगे, इसका इस्तेमाल करेंगे तब जब मान के चलते हैं भाई अब किसी के यहाँ मेहमान आए हुए हैं, तो वो चार समोसे और एक्स्ट्रा लोग आ गए हमारे पास, तो ये जो ऊपर का लोड आएगा ना, तो दस का लोड तो हर समय बना हुआ है दस समोसों का, और जो ऊपर से लोड आ गया कि कभी चार लोग आ गए, कभी दो लोग आ गए, कभी चार आ गए, इस तरीके से जो पीक डिमांड आ जाएगी, जो एकदम से पीक डिमांड आएगी, इसको हम करेंगे इस ओल्ड मशीन से फुलफिल। तो दस मशीन को हमने ये जो नई मशीन लेके आए थे, इसकी फुल कैपेसिटी थी ग्यारह समोसे बनाने की, तो इससे दस बनवा रहे हैं। समझ में आ रही बात ये? तो ये तो बिल्कुल रेटेड लोड पे चल रही है, रेटेड कैपेसिटी पे काम कर रही है, मस्त। तो यहाँ पे काफ़ी सस्ता हमें पड़ेगा, हमें एक रुपये का समोसा पड़ेगा। और ये वाली जो पुरानी मशीन थी ये दो रुपये का समोसा बनाती है, थोड़ी इनएफिशिएंट है, लेकिन इसका इस्तेमाल कब करेंगे, इसका इस्तेमाल करेंगे जब एकदम से कोई डिमांड आ जाती है, तो हम पुरानी मशीन जो हल्के हल्के बनाएगी इसको बनाते रहने देंगे, और जब भी कोई पीक डिमांड आएगी तो हम इस ओल्ड मशीन से वो दो समोसे, चार समोसे, छः समोसे जो एकदम से एक्स्ट्रा आ जाएगी, अदर देन टेन।
उसको हम फुलफिल करेंगे। सो यही सेम कॉन्सेप्ट हम लोग पावर सिस्टम में अप्लाई करते हैं, पावर स्टेशन में अप्लाई करते हैं। समझ में आ गया होगा बिल्कुल। तो दो रुप-, दो रुपये ज़रूर तुम्हारे पास कॉस्ट ज़्यादा आएगी, लेकिन ऐसे केस में तुम्हारी जो मशीन है, तुम्हें अगर, अब देखो यहीं पे बात आ जाती, अगर हम कहें कि नहीं सर हम तो एक ही मशीन से बनाएंगे, एक मशीन से बनाओगे तो तुम्हें peak load को भी इंक्लूड करना पड़ेगा। तो तुम देखोगे peak load चौदह, तो तुम जो मशीन लगाओगे ना वो चौदह समोसे बनाने वाली, पंद्रह समोसे बनाने वाली लगाओगे, और डिमांड है दस की तुम्हारे पास ज़्यादातर समय। तो ऐसे केस में क्या होगा भाई, ये बड़ी मशीन है तो इसमें लॉस ज़्यादा होगा, तो समोसा जो होगा वो एक तो ऑब्वियस सी बात है पंद्रह समोसे बनाने चाहिए तो उस मशीन को, और वो बना कितने रही है दस, तो अंडर लोड तो वैसे ही चल रही है, पूरा बिजली खा रही है, पूरा पैसा दे रहे हो, सब कुछ डाल रहे हो, मैदा वैदा सब आलू उलू डाल रहे हो, पर देख के समझ में आ रहा है तो पंद्रह की जगह बंद दस ही रहा है, तो ये इनएफिशिएंट है। तो मतलब इनएफिशिएंटली हम इसको ऑपरेट कर रहे हैं, अंडर यूटिलाइजेशन का केस है, तो इसलिए ये तो ऑलरेडी महंगी पड़ रही है। तो इसलिए हम लोग क्या करते हैं, इन दो मशीन में डिवाइड करके अपना काम करते हैं। सेम काम जो दुकानों पे होता है वो सेम चीज़ हम लोग Power Plant पे हम लोग अप्लाई करते हैं। ओके, I hope समझ में आ गया होगा। ये थोड़ा सा मैंने डिफरेंट पर्सपेक्टिव से भी समझाने की कोशिश करी कि किस तरीके से हम लोग Power Plant को ऑपरेट करते हैं, अलग अलग दो Power Plant को, एक को बेस के लिए, एक को पीक के लिए। ओके, आगे चलते हैं। तो लो ऑपरेटिंग कॉस्ट होनी चाहिए। दूस-, तीसरा पॉइंट बड़ा इंपॉर्टेंट है यार कि slow ramp up and ramp down. अब ये क्या होता है, तो रैंप अप का मतलब होता है इंक्रीज इन आउटपुट, यानी कि आउटपुट में इंक्रीज करना, और रैंप डाउन का मतलब होता है डिक्रीज इन आउटपुट। अब देखो जरा इसको समझ लेते हैं, इसको बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसलिए ध्यान से समझना। फॉर एग्जाम्पल हमारे पास पर्टिकुलर जो Power Plant था वो दस मेगावाट पावर जनरेट कर रहा था। अब एकदम से डिमांड आ गई कि भाई बारह बनानी है, तो इसको दस से बारह अपना जो आउटपुट चेंज करना पड़ेगा, इसको कहेंगे ramp up rate, ramp up. वहीं पे हमारा अगर Power Plant जो था वो बारह बना रहा था, और वहीं पे अब ये डिमांड जो थी बारह बनाने की, ये एकदम से रात हो गई है, अब डिमांड कम हो गई, अब इसे दस करना पड़ेगा, तो इसे कहेंगे रैंप डाउन। बात समझ में आ रही है? तो decrease in output and increase. देखो एक सीधी सी बात है ना, एक सबसे बड़ी चीज़ है कि पावर जो हम जनरेट कर रहे हैं, पावर जो तुम जनरेट करोगे वो must be equal to the power demand के बराबर होनी चाहिए अगर सिस्टम को तुम्हें स्टेबल रखना है। ये हर समय पूरा का पूरा पावर सिस्टम इस इक्वेशन को ध्यान में बिल्कुल दिलो दिमाग में बसा के रखता है। उसको ये पता है कि भैया हमें ये कैसे भी करके मेंटेन रखनी। अगर इसमें डिस्टर्बेंस आया, अगर ये इक्वेशन डिस्टर्ब हुई तो पूरे सिस्टम की फ्रिक्वेंसी और सब कुछ हिल जाएगा। तो ये चीज़ हमें बड़ी ज़रूरी है। तो जैसे ही पावर की मान लो डिमांड आती है और तुम आ, चला रहे हो सिस्टम को, तो तुम्हें अपना सिस्टम को वॉल्व खोलने पड़ेंगे। फॉर एग्जांपल थर्मल चला रहे थे तो स्टीम की इनपुट बढ़ाना पड़ेगा, इनटेक बढ़ाना पड़ेगा। हाइड्रो चला रहे थे तो पानी ज़्यादा गिराओगे, ठीक है। तो ये सब चीज़ें हम लोगों को करनी पड़ेंगी, ठीक है, गवर्नर खोल वोल के। तो भाई ये सब, ये कितना समय लगेगा, तो इसे, इसको मतलब इसको करने के प्रोसेस को कहते हैं रैंप अप करना। वहीं पे मान लें रात हो गई, डिमांड कम हो गई, हमें अपने सिस्टम को स्लो डाउन करना है, मतलब slow down in the sense input output sorry कम करना है, तो डिक्रीज इन आउटपुट का जो प्रोसेस होता है उसे कहते हैं रैंप डाउन। तो अब यहाँ पे base load का जो खास बात होती है कि ऐसा लोड, ऐसा बेस स्टेशन जो होता है जो हम जिसको सेलेक्ट करने जा रहे हैं, यानी कि ऐसा Power Plant जिसको हम base load पे चलाएंगे, उसका रैंप अप और रैंप डाउन रेट जो है वो स्लो होना चाहिए। होना क्या चाहिए, स्लो अगर है तो कोई दिक्कत नहीं है, ये ऐसे कह सकते हो, ठीक है। क्यों? क्योंकि भाई ऑब्वियस ही चीज़ है, base load का मतलब ही क्या होता है, ऐसा लोड जो लगभग कांस्टेंट रहे, कांस्टेंट रहे, तो हमें ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी रैंप अप रैंप डाउन करने की। जो भी रैंप अप और रैंप डाउन का पीरियड आएगा इसको हम पूरा Peak load से यानी कि पीक स्टेशन से पूरा कर लेंगे। तो Base Load, क्योंकि बेस एक कांस्टेंट है Base Load पावर, तो इसीलिए हम लोग ऐसा Power Plant चुनते हैं जिसका रैंप अप और रैंप डाउन जो रेट है वो क्या स्लो हो, कोई दिक्कत नहीं है, स्लो वाला भी काम कर जाता है। क्लियर हो रहा है यहाँ पे। तो for example thermal power plant है, न्यूक्लियर है, इनके अंदर हमें रैंप अप करना है, यानी कि पावर 10 मेगावाट बढ़ा रहा था अब 11 बनानी है, तो इसमें टाइम लग जाएगा, इनका चेंज वॉल वॉल खोलने खालने में बहुत टाइम लगेगा। तो इसलिए ये जो होते हैं ये slow ramp up and ramp down case के एक बहुत अच्छा एग्जाम्पल है। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो I hope clear हो गया होगा बिल्कुल कि रैंप अप और रैंप डाउन का क्या मतलब होता है। तो Power Plant जब भी हम उसका पावर को इंक्रीज करने की बात करते हैं, डिक्रीज करने की, इसको रैंप अप रैंप डाउन कहते हैं। तो Base Load, क्योंकि Base Load एक कांस्टेंट लोड है यार, मैंने बताया ना वेरिएबिलिटी में भी एक चीज कांस्टेंट है, वो है Base Load. तो Base Load क्योंकि कांस्टेंट तुम्हें सप्लाई करना है, 10 मेगावाट दिन भर सप्लाई करना है, तो हमें इसमें कोई ज़्यादा पैसा खर्च नहीं करेंगे हम लोग, हम ऐसा Power Plant सेलेक्ट कर लेंगे जिसका रैम्प अप और रैम्प डाउन रेट जो वो कम हो। ठीक है, I hope clear हो गया होगा। ठीक है, यही बात मैंने यहाँ पे लिखी हूँ क्योंकि as they are supplying base load nearly constant in nature. चौथा, लॉन्ग लाइफ स्पैन। भाई देखो Base Load तुम्हें सप्लाई करना है तो ऑब्वियस ही चीज़ है, Base Load का मतलब हो गया वो लोड जो 24 घंटे पूरे साल तुम्हारे सिस्टम के ऊपर लगा रहेगा। तो ये बड़ा ज़रूरी है कि उसका जो भी तुम Power Plant चुन रहे हो अपने Base Load के लिए, उसकी लाइफ लंबी होनी चाहिए, क्योंकि हर समय चलना है उसे, 24 घंटे चलना है। ठीक है, धूप हो, छाँव हो, बारिश हो, हर समय तुम्हें Base Load सप्लाई करना है, तो ये ज़्यादा होनी चाहिए। और लगभग इसकी 40 से 60 साल के आसपास इसकी उम्र होती है इस बेस Power Plant जो हम सेलेक्ट करते हैं। Next last point, high reliability. भाई रिलायबल बहुत होना चाहिए, यानी कि क्यों कि भाई तुम्हें ऑब्वियस ही चीज़ है, आप Base Load को सप्लाई कर रहे हो, अगर Base Load में किसी भी तरीके का, क्योंकि कांस्टेंट लोड है तो वो लोड तो तुम्हें हर समय सप्लाई करना ही पड़ेगा, तो रिलायबिलिटी मस्ट बी देयर। सही है। तो रिलायबिलिटी हाई होने का मतलब क्या है, वो डाउन टाइम कम हो। डाउन टाइम मतलब जैसे कि इंटरप्शंस कम आ रहे हैं और मिनिमम इंटरप्शन होने चाहिए तुम्हारे Power Plant में, और ऐसा ना हो कि मेंटेन करने चले गए सारे के सारे यूनिटें ही बैठ गई हैं मेंटेनेंस के चक्कर में। तो डाउन टाइम एंड इंटरप्शन बहुत कम होने चाहिए। होते हैं क्योंकि भाई ऑब्वियसली चीज़ है यार, 24 घंटे सातों दिन अगर कोई स्टेशन चलेगा तो दिक्कतें आएंगी, पर साल में एक आध बार स्टेशन थोड़ा सा डाउन हो जाए चलेगा। ठीक है, तो इंटरप्शन कम हो, डाउन टाइम भी कम होना चाहिए। ठीक है, जैसे बैंक का सर्वर नहीं बैठ जाता यार, एसबीआई का बैंक का सर्वर बैठ गया, तो उसी तरीके से इसको डाउन टाइम हम लोग यहाँ पे कह देते हैं। ठीक, तो इस तरीके से ये कम से कम होना चाहिए, सर्वर कम से कम बैठे, तुम्हारा स्टेशन हर समय रेडी होना चाहिए Base Load को सप्लाई करने के लिए। नाउ एग्जाम्पल की बात कर लें, thermal power plant, nuclear power plant और कुछ हाइड्रो इलेक्ट्रिक Power Plant, जैसे कि जो बड़े बड़े डैम वाले होते हैं ना, लार्ज साइज के जो हाइड्रो इलेक्ट्रिक होते हैं, जिनमें बड़ा सा डैम होता है, बहुत अच्छा रिजर्वायर होता है, वो हम लोग यूज़ करते हैं as a base load station. ठीक है, तो अब यहाँ ये मत कहना सर आपने तो हाइड्रो यार क्या यार आपने पीक में बताया था, नहीं पीक में भी यूज़ होता है।
पीक में छोटे हाइड्रो Power Plant जो होते हैं, जिसमें वो जो होता है ना पंप स्टोरेज टाइप, ये सब यूज़ करते हैं, ठीक है। हाइड्रो Power Plant भी यार छत्तीस तरीके के होते हैं। अगर आपको चाहिए लेक्चर कि हाइड्रो इलेक्ट्रिक Power Plant कितने तरीके होते हैं, कमेंट सेक्शन बताना, उसको भी चर्चा कर लेंगे, ठीक है, वहाँ पे रफा दफा कर लेंगे मैटर को। लेकिन अभी ये बात ध्यान रखो, थर्मल, न्यूक्लियर और कुछ हाइड्रो इलेक्ट्रिक Power Plant बड़े साइज के जो होते हैं उनका इस्तेमाल हम लोग कर सकते हैं एज अ Base Load. देखो Base Load में हाइड्रो का इस्तेमाल मैं इसलिए कह रहा हूँ, अगर कोई ऐसा बड़ा हाइड्रो है जिसका बड़ा सा डैम है तो पानी स्टोर रहेगा ना, पानी स्टोर रहेगा तो चौ मतलब बारह महीने हम उस पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये नहीं कि यार बारिश नहीं हो रही तो डैम में पानी नहीं है, थोड़ा रिजर्वायर बना के रखेंगे। वहीं पे जो ऐसे Power Plant होते हैं जो नदी से चल रहे होते हैं, तो भाई मान लेते हैं ये सीज़न चल रहा है नदी का तो यहाँ पे पानी है तो हम इसको यूज़ करेंगे। अभी मान लें ऑफ सीज़न हो गया तो पानी नहीं है, तो ऐसे में ऐसे केस में क्या होता है कि इस तरीके का जब सिस्टम होता है तो उसको हम Base Load से थोड़ा अवॉइड करते हैं या सीजनली Base Load ले सकते हैं, ठीक है। एक बुक मैं पढ़ रहा था उसमें ये बात दे रखी थी कि सीजनली कई बार ऐसे Base Load हम लोग बनाते हैं जो सीजनली काम करते हैं। जैसे बारिश का टाइम है, अब बारिश का सीजन चल रहा है, नदियाँ भरी हुई हैं पानी से, तो चलो नदी का हाइड्रो इलेक्ट्रिक Power Plant जो होते हैं इनका इस्तेमाल हम लोग करेंगे Base Load की तरह। वहीं पे अब गर्मी आ गई, पानी सूख गया, तो उनको अब Peak load की तरह इस्तेमाल करेंगे। तो इस तरीके का हम लोग यूज़ करते हैं, तो इसलिए सम हाइड्रो इलेक्ट्रिक मैंने यहाँ पे लिखा है। नाउ भाई नेक्स्ट बात कर लेते हैं कि अच्छा चलो सर बेस के बारे में बता दिए, पीक की क्या पहचान होती है, तो पीक को जरा पहचान देख लेते हैं। सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज़ quick ramp up and ramp down time बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पीक का काम ही यही है। एकदम से डिमांड आई कि भाई दस समोसे बिक रहे थे अब चौदह कर दो, तो जो चार समोसे की डिमांड आई वो तुरंत पूरी होनी चाहिए। ए, मतलब दस मेगावाट बना रहा था, दो मेगावाट की एकदम से डिमांड आ गई, बारह आ गई, तो अब ये जो दो मेगावाट की डिमांड आई है ना, ये हम तुरंत फोन करेंगे हाइड्रो वालों को, भाई तुरंत ही भेज दो। तो जो तुम्हारा स्टेशन है ना वो तुरंत ऑन हो, मतलब उसके अंदर जो क्विक वैल्यू राइज अप हो जानी चाहिए, ठीक है। तो उसके अंदर वॉल वॉल ये सब जो है तुरंत खुल जाने चाहिए। क्लियर हो गया यहाँ पे। अब मैं बताऊंगा अभी आगे वाले समय में कि कैसे जो रैंप अप और रैंप डाउन टाइम हाई चाहिए होता है वो कौन से स्टेशन ऐसे हैं। सेकंड चीज़ लो कैपेसिटी, यार ऑब्वियस ही चीज़ है, कैपेसिटी इनकी कम होती है। क्यों? क्योंकि भैया यार इनका काम जो है ना ये केवल Peak load को फुलफिल करते हैं ना। Peak load स्पाइक की तरह होती है, थोड़ी सी हो सकती है, ठीक है। तो Base Load के मुकाबले इनकी लो कैपेसिटी में भी चल जाएगा, यानी कि छोटा सा स्टेशन अपना बना लो और वो भी Peak load को फुलफिल कर लेगा। तो स्मॉल कैपेसिटी के जो Power Plant होते हैं उनका इस्तेमाल भी हम यहाँ पे कर सकते हैं। इसलिए मैंने बताया जो छोटे hydro power electric power plant होते हैं वो काम चल जाएगा हमारा उससे। छोटा सा एक स्टेशन है या गैस स्टेशन होते हैं जहाँ गैस से हम लोग बिजली बनाते हैं, वहाँ पे भी हम स्मॉल कैपेसिटी के Power Plant से हम लोग ये फुलफिल कर सकते हैं, क्योंकि Base Load नहीं उठाना है ना, जो एक्स्ट्रा डिमांड आई है जस्ट उसी को फुलफिल करना है। क्लियर हो गया यहाँ पे। तो ये क्योंकि इनका जो काम होता है Peak load power station का, ये सप्लीमेंटल काम होता है, सप्लीमेंट देने का काम करते हैं। इनका काम ये नहीं होता कि पूरे सिस्टम का लोड उठाएंगे, ये केवल जो पीक डिमांड आती है, यानी कि जिस समय एक एक्स्ट्रा डिमांड आ गई उस एक्स्ट्रा वैल्यू को ये फुलफिल करते हैं। क्लियर हो गया।
नाउ तीसरा हाई ऑपरेटिंग कॉस्ट, सही बात है भाई, जब ये पूरे दिन बंद रहेंगे, इनका काम क्या है, पूरे दिन थोड़ी थोड़ी पावर बनाते हैं, इनका काम होता है कि जब इमरजेंसी आएगी उस समय पिक्चर में आना। तो ऑब्वियस ही चीज़ है, कोई चीज़ अगर इमरजेंसी के टाइम पे ही काम आ रही है तो ऑब्वियस ही चीज़ है यार, उसके यार कॉस्ट पैसे ज़्यादा होंगे यार। अगर कोई पिक्चर अच्छी लगी तो ब्लैक में टिकट खरीदोगे यार, ऑब्वियस चीज़ है यार, पीवीआर में चले जाओ, कोई अच्छी मूवी लगती है तो रेट बढ़ जाते हैं ना। तो कभी इमरजेंसी ऐसा आता है, स्पाइक आता है ना जब लोड, तो ये अच्छा खासा पैसा चार्ज करते हैं और करना भी चाहिए, क्योंकि भाई ये पूरे दिन में मान के चलते हैं दो तीन घंटे के लिए Peak load आया तो दो तीन घंटे ही सप्लाई करेंगे, तो भाई काम करने वालों को पैसे भी तो देने हैं इंजीनियरों को, और इसका खर्चा भी तो निकालना है। तो वो दो तीन घंटे के अगर हिसाब से, अगर Base Load के हिसाब से पैसा लेंगे तो कैसे काम चलेगा। तो ऑपरेटिंग कॉस्ट भी इनकी ज़्यादा होती है, तुम्हें देना ही पड़ता है। दूसरी बात, इसलिए ये महंगा भी पड़ता है compare to the base load power station से। समझ में आ रही बात ये। और एक बात और भी होती है, क्योंकि इनका क्या होता है ना, या तो पीक सप्लाई करेंगे या लगभग न्यू-, न्यूट्रल रहेंगे, तो ऐसे केस में काफ़ी ज़्यादा डिफरेंस होता है पीक कैपेसिटी एंड बेस के बीच में, तो इसलिए ये कॉस्ट इनकी बहुत ज़्यादा पड़ती है, ठीक है। तो इसके अंदर एक और बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, यहाँ पे तीसरा पॉइंट मैंने बता दिया कि भाई ये इसलिए भी एक्सपेंसिव होते हैं क्योंकि ऐसे फ्यूल यूज़ करते हैं जो कि जिससे क्विक रैंप अप हो सके। For example natural gas, oil, for example जैसे तुम्हारे घर की बत्ती चली गई, अब तुम डीजल से बिजली बनाओगे, तुम कहोगे तुरंत यार ऑन करो जाके वो हरा वाला जनरेटर घुमा के, तो डीजल, डीजल तुमने ऑन करा, तुमने अपना लोड चलाने के लिए इमरजेंसी में, तो ऑब्वियसली चीज़ है डीजल जो जनरेटर होता है महंगा पड़ता है कंपेयर टू द जो यूटिलिटी से सप्लाई आ रही है। तो उसी तरीके से नेचुरल गैस का इस्तेमाल करते हैं जिससे कि क्विक रैंप अप किया जा सके। डीजल का इस्तेमाल करते हैं, डीजल Power Plant जो होते हैं, तुमने नाम सुना होगा, डीजल Power Plant हो गए और गैस Power Plant हो गए, ये सब। तो गैस यार महंगी है यार, डीजल महंगा है भाई, पानी की तरह नहीं है नदी से गिर रहा है थोड़ा सस्ता पड़ेगा, या स्टीम है जो बन जाएगी, ये सब चीज़ें महंगी होती हैं। लेकिन फ़ायदा क्या है, क्विक रैंप अप, यानी कि ये जो है तुरंत हम इनसे, हमने वॉल्व खोल दिया, खूब सारी गैस निकाल दी, एक ही बार में जला डाली, या फिर हमने क्या करा, ऑयल डीजल था तो हमने क्या करा, डीजल ज़्यादा डाला और उससे काम चला लिया। तो क्योंकि ये क्विक रैंप अप इनका फीचर होता है इसलिए भी महंगे होते हैं। सो ये सारे रीज़न है जिसकी वजह से थोड़े से महंगे होते हैं। हाई रिलायबिलिटी, भाई सीधी सी बात है, इनके अंदर भी रिलायबिलिटी ज़रूरी है। अगर रिलायबल नहीं होंगे तो भाई तुमने इमरजेंसी में कॉल करा ये कि भाई मेरे को ज़रूरत है आ जा, और ये कह देगा नहीं यार अभी तो छुट्टी चल रही है हमारी। तो रिलायबिलिटी भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पे। एग्जाम्पल की बात कर लें, natural gas power plant, pumped hydro power plant हो गए, डीजल Power Plant, ये सारे के सारे जो होते हैं Peak load की तरह हम इनका इस्तेमाल करते हैं। यानी कि अगर ज़रूरत आ गई तो नेचुरल गैस वाले से तुम तुरंत, क्योंकि इन सबका क्विक रैंप अप पीरियड बहुत तेज़ होता है। जैसे तुमने कहा चार की डिमांड है, उनने वॉल्व खोल दिया, चार की चार मेगावाट के हिसाब से नेचुरल गैस निकाला, उन्होंने कहा यार नहीं नहीं छः किया है, उनने वॉल्व थोड़ा सा और खोल दिया, तुरंत ज़्यादा गैस निकली, काम हो गया। ऐसा नहीं है कि अगर जैसे बेस में अगर कहो थर्मल Power Plant की अगर हम बात कर लें एग्जाम्पल के तौर पे, अब भैया डिमांड ज़्यादा आई है, अब डिमांड आई है तो पहले तो पानी खोलोगे तुम, ज़्यादा पानी लाओगे, ज़्यादा कोयला डालोगे, फिर उससे खूब जलाओगे, फिर स्टीम ज़्यादा बनाओगे, तब तब तक पता चला भाई सिस्टम कोलैप्स कर गया। समझ में आ रही बात ही, अंतर समझ में आ रहा है। So that is the feature.
नाउ अब तक अगर आपको ये सब चीज़ पसंद आई है तो भाई हमें सपोर्ट कर सकते हैं आप हमारे लेक्चर्स को। आपको जो चीज़ें पसंद आती हैं, अगर ये एफर्ट अच्छे लगते हैं, स्टोरी की तरह जो मैं पढ़ाने की कोशिश करता हूँ, अगर ये समझ में आता है तो हमारे चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं, लाइक कर सकते हैं, सुपर थैंक भेज सकते हैं और शेयर करें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक, ताकि हमारा कंटेंट जो है और लोगों तक पहुँचे और उनकी हेल्प हो पाए। जो भी अटके हुए हैं, जो केवल रट के पढ़ रहे हैं, जिनको पता ही नहीं है, जो केवल एग्जाम के लिए पढ़ रहे हैं, उन्हें एक बार ये भी दिखा दो कि भाई थोड़ा सा सीख लो कि चीज़ें होती भी क्या हैं। क्वेश्चन तो कर लोगे रट के भी, पर आपको पता होना चाहिए कि चीज़ें क्या होती हैं। तो ये उन सब लोगों के लिए डेडिकेटेड है। यहाँ पर मैंने base load और peak load के बारे में बता दिया, कौन से प्लांट यूज़ करेंगे ये भी बता दिया। फिर भी अगर कोई मन में डाउट है तो कमेंट सेक्शन में बताएं। आपने अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद।